हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर 4 का थर्ड और फोर्थ पार्ट इस वीडियो में करेंगे हम। यहाँ पे हमें डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है इन फंक्शंस का यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल। तो चलिए देखते हैं कैसे हम इनका डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले देखते हैं हमारे पास जो फंक्शन दे रखा है वन बाय एक्स स्क्वायर दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इसको एफ एक्स एज्यूम कर लेंगे। एफ एक्स इक्वल टू क्या है हमारा वन बाय एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपना फर्स्ट प्रिंसिपल का फॉर्मूला राइट डाउन करेंगे। क्या होता है हमारा फर्स्ट प्रिंसिपल का formula, f dash x equal to limit x approach O h approaches to zero f of x plus h minus f x upon में एच, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब यहां पे मेन मोटिव क्या है हमारा, एफ एक्स और f of x plus h की वैल्यू फाइंड आउट करना। एफ एक्स की तो दे रखी है, तो f of x plus h क्या होगा हमारा, ध्यान से देखो, f of x plus h मतलब एक्स की जगह हमें एक्स प्लस एच पुट कर देना है बस। तो क्या हो जाएगा, one by x plus h का होल स्क्वायर। फंक्शन के भी अंदर क्या कर दिया हमने, एक्स की जगह एक्स प्लस एच पुट कर दिया। आ गई दोनों वैल्यू, इसके अंदर जस्ट पुट करना है और सिंप्लीफाई कर देना है, आ जाएगा डेरिवेटिव। तो यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा, f dash x equal to limit h approaches to zero f of x plus h की जगह क्या आएगा, one by x plus h का होल स्क्वायर माइनस में एफ एक्स की जगह क्या रखेंगे, वन बाई एक्स स्क्वायर और अपॉन में क्या आ जाएगा हमारा एच। क्लियर है। नेक्स्ट क्या करना है, अब हमें क्या नजर आ रहा है, यहाँ पे एलसीएम नजर आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए। तो f dash x equal to limit h approaches to zero, यहाँ पे एलसीएम कितना आ गया हमारा, x square into x plus h का होल स्क्वायर। डिनोमिनेटर में क्या है इसके एच, तो इस एच को हम यहाँ पे लेके आ सकते हैं, इंटू में एच लिख सकते हैं, क्योंकि एच बाई वन मानेंगे, ऊपर लेके आए तो वन बाई एच हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। एक्स प्लस एच स्क्वायर से x plus h square cancel, बचा क्या एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे आ गया एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर से ये कैंसिल, यहाँ पे आ गया हमारा एक्स प्लस एच का होल स्क्वायर। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे रख लो भाई, कुछ, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है ना। तो अब देखो next, f dash x equal to limit h approaches to zero, उसको सिंप्लीफाई करो भाई ऊपर न्यूमरेटर को, एक्स स्क्वायर माइनस में यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओ तो क्या होते चला जाएगा, x square minus h square minus two x h upon में, अब इस एच बाई वन मान के इसको ले आओ, ये एच यहाँ पे अंदर क्या बच गया, x square into x plus h का होल स्क्वायर।
अब तो कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। अब तो अब यहाँ पे देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया। न्यूमरेटर में यहाँ भी एच है, यहाँ भी एच है, तो न्यूमरेटर से एच कॉमन निकल सकता है हमारा। तो क्या करेंगे, f dash x equal to limit h approaches to zero, ऊपर से निकाला एच कॉमन, अंदर क्या बच गया minus h minus two x upon में यहाँ पे क्या था हमारा h into x square into x plus h का होल स्क्वायर। क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं। एच से आपने एच कैंसिल आउट कर दिया। अब लिमिट क्या है हमारी, h approaches to zero, h की वैल्यू जीरो पुट कर दो जहां पे भी जो कुछ दे रखा है। तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा f dash x is equal to क्या आ गया, एच की जगह यहां जीरो पुट करेंगे तो क्या बचा माइनस का टू एक्स न्यूमरेटर में। डिनोमिनेटर में देखो क्या बचा, यहां पे हमारे पास क्या है एक्स स्क्वायर, यहां पे जीरो पुट करेंगे तो एक्स इंटू एक्स का स्क्वायर करेंगे तो ये भी क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर। क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहां पे ध्यान से देखो, एक एक्स से एक एक्स कैंसिल आउट हो गया, तो क्या आंसर आ गया हमारा माइनस का two by x square into x क्या हो गया x cube. This is the derivative, this is the answer. समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत की बात नहीं थी, इजी था क्वेश्चन। बस आपको पता होना चाहिए कैसे हमने वैल्यू पुट करनी है और उसको सिंप्लीफाई करना है। हर एक क्वेश्चन में ऐसे ही जाके हमारा न्यूमरेटर से एच वगैरह कॉमन निकलेगा और इस डिनोमिनेटर वाले एच से हमेशा कैंसिल होगा। अगर नहीं हो रहा है ना कैंसिल तो ये मानिए आपने कहीं पे गड़बड़ कर दिया, 99 केस में ऐसा ही होना है, ठीक है। अब बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हमें फंक्शन जो दे रखा है वो क्या है, f of x equal to x plus one upon में एक्स माइनस वन, ये फंक्शन दे रखा है। अब हमें डेरिवेटिव करते time f of x plus h की वैल्यू भी चाहिए, तो इसी से यहां पे क्या निकाल लो, f of x plus h किसके इक्वल होगा हमारा, एक्स की जगह एक्स प्लस एच पुट कर दो, तो न्यूमरेटर क्या बन जाएगा x plus h plus one और डिनोमिनेटर क्या बन जाएगा x plus h minus one. आ गई वैल्यू, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमें क्या करना है, बस f dash x equal to limit h approaches to zero, f of x plus h की जगह ये पुट करेंगे, एफ एक्स की जगह ये पुट करेंगे, करो भाई पुट। तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास, x plus h plus one upon में x plus h minus one minus f x की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस वन अपॉन में एक्स माइनस वन, कर दिया पुट। डिनोमिनेटर में क्या है हमारा एच, ठीक है। इसको एच बाय वन मान के हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे वन इंटू एच लिख सकते हैं। तो यहाँ पे f dash x is equal to क्या आ जाएगा अब हमारा, limit h approaches to zero, इसको ऊपर लेके गए तो वन बाय एच इंटू, इसको कैसे सिंप्लीफाई करें, एलसीएम लेके कर सकते हैं और कैसे करेंगे, x minus one into x plus h minus one, ये आ गया हमारा इन दोनों का LCM. X plus h minus one से ये कैंसिल आउट, तो यहाँ पे क्या आ गया एक्स माइनस वन, तो इसकी इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, x plus h plus one की मल्टीप्लाई किससे होगी, एक्स माइनस वन से।
फिर साइन किसका है, माइनस का। यहाँ पे क्या है हमारे पास, x प्लस वन है, x माइनस वन से ये कैंसिल आउट, इसकी मल्टीप्लाई इससे होगी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, x plus h minus one. समझ में आ गया, एलसीएम सिंप्लीफाई किया है बस। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं हम, क्या आएगा, limit h approaches to zero one by h into में, न्यूमरेटर को सिंप्लीफाई करना है। अब x की मल्टीप्लाई x से करो, एक्स स्क्वायर, x की माइनस वन से की माइनस एक्स, h की x से की एच एक्स, h की माइनस वन से की माइनस एच, वन की x से की प्लस का x, सॉरी देखो एक मिनट, वन की x से की x और वन की माइनस वन से की माइनस वन, इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन ये आ गई। अब हमें इस मल्टीप्लीकेशन को सोल्व आउट करना है। माइनस का साइन है हमारा, बाहर अंदर करो, x की x से मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, x की h से मल्टीप्लाई एक्स एच, x की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस एक्स, वन की x से की x, वन की h से की प्लस एच, वन की माइनस वन से की माइनस वन। डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ पे भी क्या करते हैं हम मल्टीप्लिकेशन ही कर लेते हैं। देखते हैं x की x से मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर, x की h से एक्स एच और x की माइनस वन से माइनस एक्स, माइनस वन से करेंगे माइनस एक्स, माइनस वन से h की की minus h, minus one minus one की प्लस वन। बस मल्टीप्लिकेशन की है, घबराना मत, कहीं ये सोचो सर क्या कर रहे हो, मल्टीप्लिकेशन की है बस, इसकी इसके साथ, इसकी इसके साथ, इसकी इसके साथ। अब इसको देखो next, limit h approaches to zero one by h into, यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, पहले इसको सिंप्लीफाई करके लिख लो भाई, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स से प्लस एक्स कैंसिल आउट हो रहा है, यहीं पे कर दिया हमने, तो यहाँ पे प्लस का h x minus h minus one, numerator आ गया। ये और है हमारा, यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, यहाँ भी एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो रहा है, यहीं कर दो, माइनस अंदर लेके जाओ, माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस यहाँ लेके गए माइनस का एक्स एच, माइनस यहाँ लेके गए माइनस एच और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस का वन, न्यूमरेटर तो ये आ गया। डिनोमिनेटर में देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो हमारा क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर और यहाँ पे माइनस एक्स और माइनस का एक्स क्या हो जाएगा माइनस का टू एक्स, यहाँ पे x h minus h plus one. समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेक्स्ट स्टेप पे देखते हैं क्या आता है, limit h approaches to zero one by h into, ऊपर कैंसिल आउट क्या हो रहा है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, ये प्लस का एच एक्स है, ये माइनस का एच एक्स, इससे ये कैंसिल आउट हो गया, ऊपर क्या बचा माइनस एच और माइनस एच कितना आ गया हमारा माइनस का टू एच, माइनस वन से plus one cancel out. Denominator में क्या आ गया हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस का two x plus x h minus h plus one.
अब देखो इस एच से ये कैंसिल आउट हो जाएगा हमारा, तो इसको नेक्स्ट स्टेप पे देखते हैं हम। अब आपको जस्ट लिमिट पुट कर देनी है इसके अंदर, तो क्या आएगा देखते हैं हम। यहाँ पे ऊपर तो हमारा माइनस टू है, नीचे देखते हैं क्या अवस्था है, एक्स स्क्वायर तो एज इट इज रहेगा, माइनस टू एक्स भी एज इट इज रहेगा, ये जीरो हो जाएगा, एच की वैल्यू जीरो पुट करते ही ये भी जीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस का वन, ये आंसर आ गया हमारा। या फिर इसको क्या कर सकते हैं, माइनस टू बाई ये जो हमारा फॉर्मूला बन गया नीचे एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर बन गया, तो एफ डैश एक्स जो आ गया मेरा वो कितना आ गया, minus two by x minus one का whole square. This is the answer. I hope question आपको क्लियर हो गया होगा। थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है बस, और कुछ भी नहीं है क्वेश्चन के अंदर। कोई डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video.